motu aur patlu एक छोटे से गांव में रहते थे। उनके पास पढ़ाई के लिए अच्छे संसाधन नहीं थे, लेकिन उनका इरादा बहुत मजबूत था। वे हमेशा से ज्ञान के प्रति उत्साही थे और खुद को और दूसरों को शिक्षित करने का सपना देखते थे। एक दिन उन्हें पढ़ाई करने का मौका मिला। उन्होंने एक नए तरीके से शिक्षा प्रदान करने का निर्णय लिया। motu aur patlu ने मिलकर एक नया ट्यूशन सेंटर खोला। उनके ट्यूशन सेंटर में वे गांव के बच्चों को मूल शिक्षा के साथ साथ उनके सवालों का सही उत्तर देने के लिए प्रशिक्षित करते थे। उनका मुख्य ध्यान उन बच्चों की मदद करने पर था जो पढ़ाई में पिछड़ गए थे या जो अपने पढ़ाई में अधिक मजबूत होना चाहते थे। motu aur patlu ने उन बच्चों के साथ बहुत मेहनत की और उन्हें पढ़ाई में सहायता प्रदान की। वे अपने विद्यार्थियों को न केवल पढ़ाई में मास्टर करने में मदद करते थे, बल्कि उनके जीवन के मार्गदर्शन में भी सहायक बनते थे। उनका ट्यूशन सेंटर बहुत ही लोकप्रिय हो गया और गांव के बच्चे अब उन्हें अपने शिक्षा केंद्र में पढ़ने के लिए उत्सुक थे। उनके सेंटर में शिक्षा के साथ साथ विभिन्न गतिविधियों का भी आयोजन किया जाता था, जिससे बच्चों का अधिक विकास होता था। motu aur patlu का मिशन था कि वे गांव के हर बच्चे को शिक्षित करें और उन्हें समृद्धि की ओर ले जाएं। उन्होंने यह सपना पूरा किया और गांव में शिक्षा के आदान प्रदान में सकारात्मक परिवर्तन लाया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें किसी भी स्थिति में हार नहीं माननी चाहिए। motu aur patlu ने अपन इस सपने को पूरा करने के लिए मेहनत, संघर्ष और सही निर्णय का विश्वास किया। उन्होंने अपने गांव के बच्चों की शिक्षा का जिम्मेदारी संभाली और उन्हें सफलता की ऊंचाइयों तक पहुंचाया।
Comment, share and subscribe my channel for cartoon video.